हेलो एवरीवन इस वीडियो में हमका खुषा चार रीडिंग अभ्यान हिंदी की कारे पत्रे का संख्या 15 देखेंगे तिनांग हैस की तीन फरवरी 2022 तीसर सपताहा चल रहा है और वक्षित की धीन है खूबी चली शुरू करते हैं और देखते हैं इस वक्षित की माध्यम से हमें क्या नया सीखने को मिलता है नमस्ते प्यारी बच्चो आशा करते हैं आप सभी स्वस्त और खुश होंगे बच्चों हर इनसान में कोई न कोई खूबी छुपी होती है बस हमें उस खूबी को पहचानने की जरूरत है आईये कहानियों का सिलसला आके भड़ाते हुए एक जंगल में चलते हैं और जानते हैं कि वहां किसकी खूबियों की बात हो रही है तो यहाँ एक जंगल की कहानी दी गई है चलिए सबसे पहले इस कहानी को रीद करते हैं एक जंगल था, वहाँ सबी जानवर परिवार की तरह मिल जुलकर रहते थे एक बार जंगल का राजा रिुद्ध की तैयारी कर रहा था उसने सभी जानवरों की सभा बुलाई जिसमें हाती, हिरन, भालू, मंदर, घोड़ा, गदा सभी आए राजा ने सब को उनके काम सौब दिये केवल खरगोश और गदे को काम देना बाकी था अन्ने जानवर बोले महराज इन दोनों को अपने सेना में शामिल मत कीजिए बहुत डरपोग है, तब ही राजा ने कहा, भाईयों, आपने गदे और घरगोश की कमजोरियां तो देख ली, लेकिन क्या आपको इनकी खूबियों पर ध्यान दिया सब ही बोले खूबियां, इनमें कुन सी खूबियां है महराज, राजा ने कहा, गधा इतना इतनी तेज अवाज में चिला सकता है कि मेरी दहार भी उसके सामने हलकी लगेगी और घरगोश के जितना फुर्तीला तो कोई है ही नहीं इसलिए मैं गधे को दोशक बना देता हूँ और खरगोश को संदेश वाहग बनाता हूँ हर किसी के अंदर कोई न कोई खूबिय जरूरत होती है बस हमें जरूरत होती है उसे ढूणने की तो बहुत जाधा अच्छी स्टोड़ी आज की दे रखी है हर कहाणी में कोई न कोई शिक्षा हमें मिलती है आज की कहाणी में भी शिक्षा यही है कि हमें किसी को ऐसे जज़ नहीं करना चीया है कि उस चुश को opposite उन्दर खूबी नहीं है ठीक है कमजोरी को नजर अंदाज कीजिए आप आगे भढ़िए अपनी खूबियों को देखिए और आपको ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए कि हम कमजोर हैं ठीक हमारे अंदर सभी के अंदर कोई खूबिया जरूर होती हैं आप अच्छी ड्राइंग कर सकते हैं तो कोई अच् आप ये देखिए कि आपके अंदर कितनी सारी खूबिया हैं ठीक है अब प्रश्ण एक देखो ऊपर देगई कहानी को पढ़कर निम्नलिकित प्रश्णों के उत्तर दीजे प्रश्ण कर राजा की सभी राजा की सभा में कौन-कौन से जानवर आये तो राजा के सभा में हा अधे को उसकी तेज अवास के लिए और खरगोश कुरसी उसकी फूर्ती के लिए युद्ध में चुना गया तो यहां मैं इसको थोड़ा कर देती हूं यह देखिए यह इसका अंसर हो जाएगा फिर आगे है अपने परिवार के सदस्यों की कोई एक होबी लिखिए माता की तो माता अच्छा खाना बनाती है तो आप लिख सकते हैं खाना बनाने की अच्छा खाना बनाने की ठीके तो आप लिख सकते हैं स्वादिष्ट ठीके यहां स्वादिष्ट आप यूज़ कीजे स्वादिष्ट ठीके स्वादिष्ट भोजन बनाने की ठीके तो आप बहुत सुन्दर चित्रकला करने की तो इस तरीके से आप लिखेंगे और पिता की क्या खुबी है तो पिता की खुबी हो सकती है बहुत सारी दिखिए माली जी वो बहुत अच्छा गाना गाते हैं तो बहुत अच्छा गाना गाने की तो यहां खुबी लिखेंगे माता पिता और भाई ठीक है इन सब की आपको एक खुबी लिखनी है अपने परिवार के सदस्यों की फिर आता है आओ बाचित करें इसको देख लेते हैं तो यहाँ पर यह बोल रहा होगा हमें गाउं जाने में कितना समय लगेगा तो यह बोल रही होंगी शायद दो घंटे लगेंगे यह बोल रही होगी नहीं एक घंटा लगेगा तो इस तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं इनका समवाद करवा सकते हैं तो अगर इस वीडियो से आपको वक्षिक करने में थोड़ी से भी हैल्प मिली हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और इस वीडिय को जरूर लाइक कीजेगा so meet you soon in the next video thank you for watching